Hello friends, welcome to Safalta Mantra. सुबह की क्लास में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं और super TET 2021 primary plus junior की लगातार तैयारी में फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आपके एकदम धमाकेदार क्वेश्चंस को लेकर आए हैं जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड हैं। तो दोस्तों, हम लोग चला रहे हैं भूगोल के हैंड रिटन नोट्स की बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज जो कि आपके लगभग 10 अंक कवर करने वाला है। तो इन क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को समझिएगा और इसके हम अभी तक आपको 9 पार्ट्स दे चुके हैं, उन सभी पार्ट्स को जरूर देखिएगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज इसका नया पार्ट लेकर आए जिसमें आगे के क्वेश्चंस को हम लोग पूरी व्याख्या के साथ कवर करेंगे। तो एक भी क्वेश्चन को मिस मत करिएगा, समझते रहिएगा, तैयार करते रहिएगा। कोई भी डाउट होने पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। 88 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। तो 88 नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर है, भारत के पूर्वी समुद्री तट को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों, समुद्री तट अलग अलग क्षेत्र में है, पूर्वी में है, पश्चिमी में है, दक्षिणी में है। तो पूर्वी समुद्री तट जो है उसे हम किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम जानते हैं कोरोमंडल तट के नाम से। याद रखिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कोरोमंडल तट। इसके बाद एक आपका होता है मालाबार तट। ठीक है दोस्तों, अलग अलग तट हैं आपके। एक आपका कोरोमंडल तट कौन सा हो गया? तो ये पूर्वी समुद्री तट जो है उसे हम नाम देते हैं कोरोमंडल तट। इसके अलावा दूसरा आपका आता है एक और जिसका नाम है मालाबार तट। मालाबार तट कौन सा है? तो ये आपका दक्षिणी भाग जो है, दक्षिणी भाग को हम किस नाम से जानते हैं? इसे हम मालाबार तट के नाम से जानते हैं, जो कि दक्षिण पश्चिम में अरब सागर का क्षेत्र है, वो आपका मालाबार तट कहलाता है। जो पूर्वी समुद्री तट है उसे हम किस नाम से जानते हैं? उसे हम कोरोमंडल तट के नाम से जानते हैं। इसके अलावा एक तट आपका और है जो कि आपका पश्चिमी समुद्री तट के रूप में जाना जाता है। पश्चिमी समुद्री तट को हम किस नाम से जानते हैं? तो इसे हम कोंकण तट के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा, तीनों ही महत्वपूर्ण है। एक आपका हो गया कोरोमंडल, दूसरा आपका मालाबार और तीसरा आपका कोंकण तट है जो कि आपका गोवा से लेकर के केरल के क्षेत्र में फैला हुआ है। इसे हम कोंकण तट के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। लक्षद्वीप में कुल कितने द्वीप हैं? तो दोस्तों आपने सुना होगा लक्षद्वीप क्या है, एक यूनियन टेरिटरी है, यानी कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, संघ शासित प्रदेश के रूप में भी इसको जाना जाता है। तो इसमें कुल द्वीपों की संख्या आपके 36 है। 32 द्वीप समूह के अंतर्गत आने वाले इसमें कुल 36 द्वीप इसके अंतर्गत आते हैं लक्षद्वीप, जो कि एक यूनियन टेरिटरी है। अगला क्वेश्चन आपका है, लक्षद्वीप की राजधानी क्या है? तो दोस्तों लक्षद्वीप की राजधानी है कावारत्ती। याद रखिएगा, कावारत्ती जो है ये लक्षद्वीप की राजधानी है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें, लक्षद्वीप जो है सबसे छोटे यूनियन टेरिटरी के रूप में भी इसको जाना जाता है, यानी कि सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश जो है वो आपका लक्षद्वीप के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो इसे एंड्रोट के नाम से जानते हैं। एंड्रोट या फिर एंड्रोट इस प्रकार से भी लिखा हुआ आपको मिल सकता है। एंड्रोट द्वीप जो है ये आपका लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है, इसका नाम है एंड्रोट, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से जल्दी समझते रहिएगा और जैसा आप लोग सपोर्ट दिखाते रहते हैं आगे भी सपोर्ट दिखाते रहिए, क्वेश्चंस को देखते रहिए और हमारी शाम को साढ़े छः बजे की लाइव क्लास में सभी लोग जरूर जुड़िएगा। अगला क्वेश्चन है, लक्षद्वीप का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो ये मरकट द्वीप के नाम से जाना जाता है, इसे एमराल्ड आइलैंड भी कहते हैं। मरकट द्वीप यानी कि एमराल्ड आइलैंड दोनों एक ही के नाम है, जो कि लक्षद्वीप के अंतर्गत आने वाला सबसे छोटा द्वीप है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, काली मिट्टी को किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों काली मिट्टी जो होती है इसे रेगुन रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। काली मिट्टी का दूसरा नाम अगर आपसे पूछा जाए तो आप लोग क्या कहेंगे? तो उसे हम रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं, जो कि बहुत ही उपजाऊ मिट्टी के रूप में जानी जाती है काली मिट्टी। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से एक एक क्वेश्चन समझते रहिएगा और याद करते रहिएगा। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आपके सामने, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो पुरानी जलोढ़ मिट्टी यानी कि जो पिछली पहले की जलोढ़ मिट्टी, इसे हम बांगर के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं? बांगर के नाम से जानते हैं। ये मिट्टी का एक प्रकार है और आप लोग अच्छे से समझिएगा, बांगर और खादर ये दो मिट्टी के अलग-अलग प्रकार एक से ही संबंधित हैं, यानी कि एक के ही दोनों अलग-अलग प्रकार हैं। पुरानी जलोढ़ मिट्टी जो होती है, जो कि एक प्रकार से न, कह सकते हैं हम लोग रेतीली टाइप की जलोढ़ मिट्टी आपके, अ, जो, उम, उपजाऊ मिट्टियों में से एक मानी जाती है, वो आपकी बांगर कहलाती है। और जब नई जलोढ़ मिट्टी की बात हम लोग करते हैं तो नई जलोढ़ मिट्टी के रूप में खादर कहा जाता है इसको। बा-, बांगर और खादर आपने ये दोनों एक साथ में पढ़े होंगे, लेकिन पुरानी जलोढ़ मिट्टी जो है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं बांगर, और नई जलोढ़ मिट्टी को खादर के नाम से हम लोग जानते हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मिट्टी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों मिट्टी के अध्ययन करने को पेडोलॉजी के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार से पेडोलॉजी के नाम से इसको जाना जाता है। और जो आपका पेडागोजी होती है वो अलग चीज़ है, वो शिक्षा शास्त्र है, लेकिन मिट्टी के अध्ययन को पेडोलॉजी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, झीलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों आपको बता दें, इसे स-, हिंदी में जब नाम लिया जाता है तो सरोवर अध्ययन के रूप में कहते हैं हम लोग, और इसके बाद जब नाम आता है लिम्नोलॉजी तो इसके अंतर्गत आपके झीलों का अध्ययन आ जाता है। लेकिन एक चीज यहाँ पर करेक्ट कर लीजिएगा, केवल झीलों का अध्ययन नहीं आता, बल्कि इसके अंतर्गत आपके नदी आ जाती हैं, तालाब आ जाते हैं, इसके बाद आपके समुद्र आ जाते हैं, यानी कि जो भी आपका, अ, पानी एकत्रित करने के स्थान होते हैं उन सभी के अध्ययन को लिम्नोलॉजी के नाम से जाना जाता है। उन सभी को एक साथ अध्ययन करने को लिम्नोलॉजी कहते हैं। लेकिन आपको झीलों क्वेश्चन में मिलता और ऑप्शन में लिम्नोलॉजी दिया जाता तो आप लोग इसको टिक कर देंगे, बिल्कुल सही माना जाएगा, कोई भी उसमें गलती नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भागीरथी एवं अलकनंदा नदियों की संयुक्त धारा क्या होती है? तो दोस्तों आपको पता होगा जब ये नदियां उत्तराखंड में निकलती हैं तो वो अलग-अलग क्षेत्रों से होती हैं। एक है आपकी भागीरथी नदी, एक अलकनंदा नदी है। लेकिन जब ये नदियां एक संयुक्त धारा के रूप में मिलती हैं तो इसको हम गंगा नदी का नाम दे देते हैं, गंगोत्री क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली। जब ये दोनों नदियां भागीरथी और अलकनंदा इस प्रकार से दोनों अलग-अलग क्षेत्र से आकर के जब एक जगह मिलती हैं और एक धारा में आ जाती हैं तो इसे हम गंगा नदी का नाम दे देते हैं, तब ये गंगा नदी में परिवर्तित हो जाती हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भा-, भारत के किस राज्य को पहले एन ई एफ ए नीफा के नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों आपको पता होगा अरुणाचल प्रदेश है, ये आपका काफ़ी समय बाद भारत के राज्य के रूप में जोड़ा गया, तो पहले इसे नीफा के नाम से जाना जाता था, N E F A North East Frontier Agency के रूप में जाना जाता था, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। फिर इसके बाद इसको केंद्र शासित प्रदेश में लगभग 1972 के आसपास केंद्र शासित प्रदेश पहले बनाया गया, फिर असम से अलग करके वह अलग क्षेत्रों से जोड़ करके इसे अरुणाचल प्रदेश बनाया गया और बाद में इसको केंद्र शासित प्रदेश से अलग हटाकर एक पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया अरुणाचल प्रदेश को। लेकिन पहले ये नीफा के नाम से जाना जाता था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, 100 नंबर क्वेश्चन है, देखिए जल्दी से और एक एक प्रश्न को बहुत ही अच्छे से समझते रहिएगा। ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं देते, लेकिन जितना आपको पढ़ाते हैं एकदम सिलेक्टेड पढ़ा रहे हैं। बार बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं आपको। इसी प्रकार से करंट अफेयर और आपके इतिहास और जीएस के क्वेश्चंस हम कवर कर रहे हैं। उन सभी की क्लासेस अगर आप लोग ना ले रहे हैं तो डेली सुबह आपको क्लास देते हैं, जरूर देखते रहिएगा। निश्चित तौर पर आपकी supertet junior और प्राइमरी दोनों में ही आपको मदद मिलेगी। तो अगला क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्य की सीमा समुद्री तट से लगती है? तो भारत के कुल कितने राज्यों की सीमा लगती है? तो आपको बता दें भारत के कुल 9 राज्य हैं जिनकी सीमा समुद्री तट से लगती है, याद रखिएगा। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, 9 राज्यों की सीमा समुद्री तट से लगती है। अब इनके नाम आपको और बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ हम आपको सिर्फ बता रहे हैं कुल राज्य जो कि पूर्ण रूप से राज्य हैं वो 9 राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमा समुद्री तट को टच करती है, यानी कि समुद्र तटीय सीमा रेखा वाले 9 राज्य हैं। इसमें आपका गुजरात आ जाता, महाराष्ट्र आ जाता, गोवा आ जाता है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ये कुल 9 राज्य हैं जिनकी सीमा आपके समुद्र तट के रूप में जानी जाती है, समुद्र तटीय सीमा के रूप में हम लोग जानते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें यहाँ पर सबसे लंबी जो सबसे बड़ी समुद्र तटीय सीमा है वो गुजरात राज्य की है। गुजरात राज्य की सीमा सबसे लंबी समुद्री सीमा के रूप में जानी जाती है। अब यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है कि सबसे छोटी समुद्री सीमा किस राज्य की है, समुद्र तटीय सीमा जिस राज्य की सबसे छोटी है उसका क्या नाम है। सभी लोग जरूर अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ दिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, द्वीपीय महाद्वीप के रूप में कौन सा जाना जाता है? तो हमने आपको पहले भी बताया था कि ऐसा क्षेत्र जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ हो उसे हम द्वीप कहते हैं। और द्वीपीय महाद्वीप यानी कि ऐसा महाद्वीप जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ हो, यानी कि पूरा एक महाद्वीप है जो कि चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, वो आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ एक अलग से अलग क्षेत्र में फैला हुआ महाद्वीप है। और कुल महाद्वीपों की संख्या आपको पता होगी, सात महाद्वीप हैं, पांच महासागर हैं, जिसके बारे में हम आपको भूगोल की अलग क्लासेस में पहले भी बता चुके हैं। इसके अलावा शाम की लाइव क्लास में ये सभी क्वेश्चंस आपको कवर कराने की कोशिश करते हैं, अलग-अलग तरीके के सिलेक्टेड क्वेश्चंस आपको लगातार देते रहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने 102 नंबर क्वेश्चन है, देखिएगा, गारो खासी जयंतियां किस राज्य की जनजातियां हैं? तो दोस्तों गारो खासी की पहाड़ियां भी आप लोगों ने सुनी होंगी, गारो खासी जयंती की पहाड़ियां, इन्हीं के आसपास के एरिया में रहने वाली जनजातियां गारो खासी और जयंती की जनजातियां कहलाती हैं। और ये आपके मेघालय क्षेत्र में फैली हुई हैं, पूर्वोत्तर का राज्य है मेघालय, उस राज्य में फैली हुई जनजातियां गारो खासी और जयंतियां। यह जनजातियां से भी आपके एक दो नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, तो आप लोग इसको भी अच्छे से पढ़ते रहिएगा। अगला और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, भारत के सबसे बड़े पठार का क्या नाम है? तो दोस्तों दक्कन का पठार जो है ये आपका भारत का सबसे बड़ा पठार है। ये आपका दक्षिणी क्षेत्र में फैला हुआ एक बहुत बड़ा पठार है, दक्कन के पठार के रूप में इसको हम लोग जानते हैं। तो यहाँ तक के आज के आपके सभी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। अगर क्लास पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, सभी के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर देना मत भूलिएगा। मिलते हैं शाम को साढ़े छः बजे की लाइव क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।